Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम एक जून तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आज आपको जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि हमारे daily current affairs P D F, weekly P D F और मंथली current affairs P D F आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को एक बार ज़रूर पढ़ लें। कोई भी आपकी क्वेरी हो, कुछ भी पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। नितिन राकेश और जेरी विंड ने किस पुस्तक के लिए International Business Book of the Year award twenty twenty one जीता? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Nitin Rakesh and Jerry Wind won the prestigious International Business Book of the Year Award for twenty twenty-one for their recently launched book Transformation in Times of Crisis, published by Notion Press. तो बुक का नाम है Transformation in Times of Crisis। तो इसके लिए नितिन राकेश और जेरी विंड ने International Business Book of the Year Award twenty twenty one जीता है। तो नोशन प्रेस द्वारा ये पब्लिश किया गया है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने बेलग्रेड ओपन का खिताब जीता है? टेनिस की यहाँ पर बात हो रही है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Novak जोकोविच won Belgrade Open title. देखिए जो ये नोवाक हैं ये सर्बिया के हैं और सर्बिया की कैपिटल है बेलग्रेड। तो बेलग्रेड ओपन इन्होंने जीता है और इन्होंने स्लोवाकिया के एलेक्स मोल्कन को हराया है। आपको बता दें जो ये बेलग्रेड है ये दानुबे और सावा रिवर इन दोनों के संगम पर स्थित है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। अच्छा, हमने अब तक कौन कौन से टेनिस टाइटल्स पढ़े हैं? इटालियन ओपन और बार्सिलोना ओपन ये राफेल नडाल जीत चुके हैं। सर्बिया ओपन ये मैटियो बेरेटिनी ये जीत चुके हैं। मोंटे कार्लो मास्टर्स ये स्टीफेनोस सित्सिपास इन्होंने जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन नोवाक जोकोविच ने जीता है। जिनेवा ओपन कास्पर रुड ने जीता है। तो ये सभी दो हज़ार इक्कीस के हैं और हम इनको एमसीक्यूज़ में कवर कर चुके हैं, तो यहाँ से आप इसको रिवाइज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। लॉरेंस डेस कार्स दुनिया के सबसे बड़े कला संग्रहालय जिसका नाम है लूव्र की अध्यक्ष नियुक्त होने वाली पहली महिला बन गई हैं। इस संग्रहालय की लोकेशन क्या है या यह संग्रहालय किस शहर में स्थित है ये आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option A. So Laurence Des Cours has become the first woman to be appointed the president of Louvre, the world's largest art museum. The museum is located in Paris, France. तो ये है वो म्यूजियम और इसका नाम है लूव्र। तो फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बन गई है ये इसकी, ये आप याद रखिएगा, पेरिस में है ये।
कोविड नाइन्टीन के कारण माता पिता को खोने वाले बच्चों के कल्याण के लिए किस राज्य ने शिशु सेवा योजना शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Assam launched Shishu Seva scheme for the welfare of those children who lost parents due to COVID nineteen. तो ये आसाम के चीफ मिनिस्टर हैं, हाल ही में बने हैं हिमंता बिस्वा शर्मा। तो इन्होंने चीफ मिनिस्टर शिशु सेवा स्कीम इसको लॉन्च किया है, जो भी बच्चे अपने माँ बाप को खो चुके हैं। तो इसमें जिन भी माँ बाप के जो माफ़ कीजिएगा जिन भी बच्चों के कोई अभिभावक के तौर पर जो हैं, जैसे कि किसी के ताऊ जी हो सकते हैं, ताई जी या फिर चाचा चाची, तो अगर इस तरह के बच्चे हैं तो उनको पैंतीस सौ रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। और अगर इस तरह का कोई भी उनका रिलेटिव नहीं है तो उनको रेजिडेंशियल एजुकेशनल फैसिलिटीज़ में मूव किया जाएगा। साथ ही जो लड़कियां हैं, जब वो ए, उनकी जो आयु है वो विवाह योग्य हो जाएंगी जब, तो उनको एक तोला गोल्ड दिया जाएगा और पचास हज़ार रुपये उनके मैरिज में दिए जाएंगे। एक तोला गोल्ड मतलब लगभग दस ग्राम के आसपास। और साथ ही जो इस तरह के चिल्ड्रन हैं इनको फ्री कंप्यूटर और वोकेशनल ट्रेनिंग भी दी जाएगी। साथ ही आसाम के बारे में हम ये कई बार पढ़ चुके हैं, फिर से आपको बता दे रहे हैं ताकि आपको फिर से एक बार रिवाइज हो जाए और बिल्कुल याद हो जाए। आसाम के गवर्नर जगदीश मुखी हैं, कैपिटल दिसपुर है। आसाम को पहले प्रगज्योतिषा या कामरूप के नाम से जाना जाता था और आसाम को land of red river and blue hills के नाम से जाना जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एस एस सी एग्जाम में पूछा जा चुका है। काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि अपने वन हॉर्न इंडियन राइनोज के लिए जाना जाता है, Manas national park, Dibru Saikhowa national park, Orang national park और पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सभी आसाम में है। साथ ही आसाम में काफ़ी फेमस कामाख्या टेम्पल है जो कि नीलाचल हिल पर लोकेटेड है। ऐसे ही जो माता वैष्णो देवी का जो टेम्पल है वो त्रिकुटा हिल्स पर लोकेटेड है। ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So global day of parents is observed on June first. और इस बार दो हज़ार इक्कीस में इसका थीम है appreciate all parents throughout the world. किस आई I T ने एक तकनीकी पत्रिका शास्त्र लॉन्च की? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So I I T Madras launched a tech magazine Shastra. तो इस मैगजीन में जो भी साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स हुई हैं उनके बारे में जानकारी दी जाएगी। नाम याद रखिएगा, शास्त्र किसके द्वारा लॉन्च की गई है? आई I T Madras के द्वारा। साथ ही हमने आई I T Madras से रिलेटेड क्या Current Affairs पढ़ा था कि आई I T Madras ने हाल ही में एशिया की first international memory studies workshop इसको होस्ट किया है। और हाल ही में आई I T Madras ने इंडस्ट्री कॉन्क्लेव ट्वेंटी ट्वेंटी वन इसको भी होस्ट किया था, इसको लॉन्च किया था।
Casino, online gaming portal और रेस कोर्स द्वारा दी गई सेवाओं के बेहतर मूल्यांकन और जी एस टी लगाने के लिए सरकार द्वारा गठित राज्य मंत्रियों के पैनल का नेतृत्व कौन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Nitin Patel will head the panel of state ministers set up by the government for better valuation of services by casinos, online gaming portal and race courses for levying G S T. देखिए, जैसे ये कैसीनोज जो अपनी सर्विस देते हैं या ऑनलाइन गेमिंग पोर्टल है और रेस कोर्सेज हैं, तो इन सभी की जो सर्विसेज हैं इन पर जी एस टी लगता है। तो इसी का फिर से मूल्यांकन किया जाएगा कि क्या ये स्ट्रक्चर सही है, ठीक है, या फिर इसमें कुछ बदलाव की ज़रूरत है जो जी एस टी रेट है। तो इस बारे में एक सेवन मेंबर पैनल यहाँ पर सेटअप किया गया है और इसको हेड करेंगे गुजरात के deputy chief minister Nitin Patel. तो ये सभी इसके मेंबर्स हैं, आप देख सकते हैं इसमें, ठीक है। और आपको बता दें कि हाल ही में जो ये कैसीनोज़ हैं और हॉर्स रेसिंग है, ऑनलाइन गेमिंग है, इन पे अठारह परसेंट जी एस टी लगता है। इसी तरह का क्वेश्चन ये वाला भी है, तो दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने साथ में इनको रखा है ताकि आपको इजीली डिफ्रेंशिएट भी कर पाएँ और आसानी से आपको याद भी हो जाए। पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। कोविड राहत सामग्री पर जी एस टी छूट का मूल्यांकन करने के लिए सरकार द्वारा गठित आठ सदस्यीय मंत्री स्तरीय पैनल का नेतृत्व कौन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Conrad Sangma will head the eight member ministerial panel set up by the government to examine G S T exemption for COVID relief materials. देखिए, जो कोविड रिलीफ मटेरियल्स हैं जैसे कि ड्रग्स हो गया, हैंड सैनिटाइजर्स हो गए, मास्क हो गए, पी पी ई किट्स हो गए और ऑक्सीजन हो गया और ये जो वैक्सीन हो गया, ठीक है, ऑक्सीजन रिलेटेड इक्विपमेंट्स हो गया, तो इन सभी पर कुछ ना कुछ जी एस टी आता है। लेकिन ऑपोजिशन की भी डिमांड रही है और कई लोगों की भी डिमांड रही है आम जनता की कि इन पर जी एस टी जो है कट होना चाहिए। तो इसी को देखते हुए इसी का मूल्यांकन करने के लिए कि क्या ये डिमांड जायज़ है, अगर कट होना चाहिए तो कितना होना चाहिए, तो इसीलिए एक एट मेंबर मिनिस्ट्रियल पैनल का गठन किया गया है जिसको हेड करेंगे, जिसकी अध्यक्षता करेंगे मेघालय के चीफ मिनिस्टर कॉनरेड सांगमा। और ये बाकी के मेंबर्स हैं, इनको आप देख सकते हैं। फिलहाल एग्जाम में या तो ये पूछा जाता है कि कितने मेंबर वाली कमेटी गठित की गई है और या फिर ये पूछा जाता है कि उसकी अध्यक्षता कौन करेंगे। तो ये दोनों आपके लिए पॉइंट इंपॉर्टेंट रहेंगे। इटालियन ग्रां प्री ट्वेंटी ट्वेंटी वन किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Fabio Quartararo won Italian Grand Prix twenty twenty one. So motor race की यहाँ पर बात हो रही है और इसको ग्रांड प्रिक्स नहीं पढ़ते हैं, इसको ग्रां प्री पढ़ते हैं, ये आप याद रखिएगा। इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो है ग्रां प्री।
तो जो फैबियो हैं ये फ्रांस के हैं और यामा मोटो जीपी के लिए ये ड्राइव करते हैं, ठीक है, रेसिंग करते हैं। तो इन्होंने जीता है Italian Grand Prix twenty twenty one. प्रसिद्ध ग्रैमी विजेता गायक बीजे थॉमस का हाल ही में निधन हो गया। वह किस देश के थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So famous Grammy winner singer B J Thomas passed away recently, he was from U S A. तो अमेरिकी सिंगर बीजे थॉमस, इनका हाल ही में निधन हो गया है और पांच बार ये ग्रैमी अवार्ड्स जीत चुके हैं। एन पी सी आई ने देश भर में कैशलेस भुगतान के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So N P C I has partnered with Paycor for cashless payments across the country. देखिए एन पी सी आई मतलब National Payments Corporation of India, जो कि भारत में जो भी रिटेल पेमेंट होता है तो उसके लिए एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, इसको संचालित करती है। तो इसने पेकोर, जो कि टर्की की एक ग्लोबल पेमेंट सॉल्यूशन कंपनी है, इसके साथ पार्टनरशिप की है। किस लिए? जो इसका रुपे कार्ड है तो उसके द्वारा जो सॉफ्ट पी ओ एस जो जो सर्विस होती है उसको लागू करने के लिए। सॉफ्ट पी ओ एस इसका मतलब होता है सॉफ्टवेयर पॉइंट ऑफ सेल। तो देखिए इसके तहत क्या होता है, ये सॉफ्ट पी ओ एस क्या है? देखिए अब इसमें क्या होता है कि मान लीजिए कोई मर्चेंट है, कोई व्यापारी है, वो अपने कस्टमर से जो है पेमेंट लेना चाहता है, तो अब वो अपने जो भी रिक्वायर्ड ऐप होगी उस ऐप को केवल इंस्टॉल करेगा। इसके अलावा उसको और भी और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल कॉन्टैक्टलेस पेमेंट वो कर सकता है। तो अब जो मर्चेंट, जो कस्टमर है, उसके पास जो कार्ड है उस कार्ड को केवल जो आपका जो आपका मोबाइल है वो एक पी ओ एस की तरह ही काम करेगा। तो उसमें बस हल्का सा टैप करना है या फिर ऊपर से वेव करना होता है और पेमेंट हो जाता है। जो भी आपका बैंक अकाउंट है उसमें डायरेक्ट पेमेंट चली जाती है। तो इसमें आपको कोई मशीन नहीं चाहिए कि उसमें कार्ड इंसर्ट करना है, इस तरह की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। बस जो आपका कस्टमर है उसके पास यदि कार्ड है तो उस कार्ड को केवल हल्का सा टैप करना होता है और पेमेंट हो जाती है। जो मर्चेंट का मोबाइल है उस पर टैप करना होता है। तो इस तरह की जो जो ये आपका टेक्निक है इसको बोलते हैं soft P O S solutions. N P C I के अगर हम बारे में बात करें फ्रेंड्स, तो एन पी सी आई जैसा कि मैंने आपको बताया कि भारत में retail payments and settlement system इसको संचालित करने वाली एक ऑर्गेनाइजेशन है। और एन पी सी आई की शुरुआत रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन बैंक्स एसोसिएशन इसके द्वारा की गई थी under provisions of the Payment and Settlement Systems Act two thousand seven. और ये एक not for profit company है under section eight of Companies Act twenty thirteen. साथ ही जो एन पी सी आई है इसके एम एम डी और सी ई ओ हैं दिलीप अस्पे।
E D L I योजना के तहत बीमा लाभ छः लाख रुपए से बढ़ाकर कितनी राशि कर दी गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So insurance benefits under the E D L I scheme have been increased from rupees six lakh to rupees seven lakh. देखिए जानते हैं इसके बारे में। सबसे पहले आप ये देखिए कि employees state insurance corporation E S I C, तो इसकी एक पेंशन स्कीम होती है, किस लिए? जो भी एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड डेथ केसेस होते हैं उनके लिए, यानी कि कार्य करते हुए यदि किसी कर्मचारी की मृत्यु हो जाती है तो उसको इंश्योर किया जाता है, उसका इंश्योरेंस करके रखते हैं कि यदि कार्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए, किसी कर्मचारी की, तो उसको फिर जो है इंश्योरेंस की जो रकम है वो दी जाती है। तो अब ये जो सुविधा है ये कोविड नाइन्टीन के कारण अगर इनका कोई कर्मचारी उसकी डेथ हो जाती है तो वहाँ पर एक्सटेंड कर दी गई है ये वाली सर्विस। तो इसमें क्या होगा, जो भी कर्मचारी जो उसका डेली वेज है, जो डेली वो कमाता है, तो उसका नाइन्टी परसेंट तक उस हिसाब से जो है उसको पेंशन दी जाएगी। तो ये यहाँ पर प्रोविज़न किया गया है और इसको रेट्रोस्पेक्टिवली जो है जारी किया जाएगा with effect from twenty four three twenty twenty, यानी चौबीस मार्च दो हज़ार बीस से इसको इफेक्ट में लाया जाएगा। रेट्रोस्पेक्टिवली इसका मतलब होता है कि आपने कोई कानून आज पास किया है लेकिन वो लागू किसी पिछली डेट से होगा। मान लीजिए एक कानून आज पास हुआ है, ठीक है, और एक जून को आज एक कानून पास हुआ है, तो तो ज़्यादातर संभावना ये है कि आगे आने वाली किसी डेट को सरकार कह देगी कि यहाँ से लागू होगा। लेकिन अगर सरकार कह दे कि वो दो हज़ार अट्ठारह से लागू होगा, दो हज़ार अट्ठारह से उसका बेनिफिट मिलना शुरू होगा, भले ही वो आज लागू हुआ है लेकिन दो हज़ार अट्ठारह में जो भी जो भी उससे प्रभावित लोग हैं उन सभी को इसका फ़ायदा मिलेगा। तो इसका मतलब है कि उसको रेट्रोस्पेक्टिवली लागू किया जा रहा है, यानी पिछले साल से लागू किया जा रहा है, पिछले किसी साल से। और साथ ही देखिए ये तो हुआ आपकी बात ई एस I C की, और अब बात करते हैं E P F O, employment employees provident fund organisation. तो ई पी एफ ओ द्वारा जो employees deposit linked insurance scheme E D L I जो चलाई जाती है, तो इसके बारे में ये कहा गया है कि इसमें जो मैक्सिमम इंश्योरेंस बेनिफिट है इसके कर्मचारियों के लिए उसको छः लाख से बढ़ाकर सात लाख कर दिया गया है, और जो मिनिमम इंश्योरेंस बेनिफिट है ढाई लाख रुपए, इसको रिस्टोर किया गया है, और ये भी पंद्रह फरवरी दो हज़ार बीस से जो है लागू किया जाएगा, रेट्रोस्पेक्टिवली जारी किया जाएगा अगले तीन साल तक। और ये ऊपर वाला भी फ्रेंड्स ये दो हज़ार बाईस तक जो है ये पेंशन मिलेगी, जो भी आश्रित लोग हैं, ठीक है, उनको चौबीस तीन दो हज़ार बाईस तक मिलेगी। युद्धपोत उत्पादन और अधिग्रहण नियंत्रक के रूप में किसने पदभार संभाला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Kiran Deshmukh has assumed charge as the controller warship production and acquisition.
तो इसमें इतना ही जानने के लिए है। किस आई I T ने एम बी टेक विकसित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So I I T Ropar has developed M B Tech. तो क्या है ये? It is India's first indigenous temperature data logger for the cold chain management. जानते हैं इसके बारे में। तो देखिए एम बी टेक इसको लॉन्च किया है आई I T रोपड़ ने। ये क्या करेगा, जो भी देखिए इस तरह के प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे वैक्सीन हो गया या फिर बॉडी ऑर्गन्स हो गए या ब्लड हो गया, तो उनका जो रियल टाइम एम्बियंट टेम्परेचर है, तो एम्बियंट टेम्परेचर का मतलब है कि जिस भी टेम्परेचर में उनको रखा गया है। मान लीजिए कोई आप कोई ऑर्गन है तो उस ऑर्गन को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाया जा रहा है, तो फिलहाल वो एम्बुलेंस के अंदर है, तो उस एम्बुलेंस के अंदर के टेम्परेचर के हिसाब से बताया जाएगा कि वो किस कंडीशन में। उसके बाद वो हॉस्पिटल चला गया, तब फिर उसके बाद जो है वहाँ की जो एयर का टेम्परेचर है वो टेम्परेचर ये रिकॉर्ड करेगा। तो उसके हिसाब से पता चलता है कि जो हमारा जो हमारा प्रोडक्ट है क्या वो सही स्थिति में है, क्या उसको यूज़ किया जा सकता है। तो रियल टेम्परेचर हम उसका ले रहे हैं, ये नहीं कि जब वो दो तीन घंटे पहले निकला था तब उसका टेम्परेचर इतना था उसी हिसाब से हम उसको यूज़ कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। जो रियल टेम्परेचर है उसको ये मेज़र करेगा एम बी टेक। तो ये वैक्सीन के लिए तो काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है क्योंकि वैक्सीन वेस्टेज जो चल रहा है वो ज़्यादातर इसी वजह से चल रहा है, क्योंकि टेम्परेचर के वजह से वैक्सीन काफ़ी वेस्ट हो रही है। साथ ही हमने आई I T रोपड़ के बारे में हाल ही में क्या पढ़ा था कि आई I T रोपड़ ने एक फेक बस्टर डिटेक्टर इसको लॉन्च किया है। ठीक है, जो डीप फेक जो लोग करते हैं उनके लिए डीप फेक, ये आप वर्ड सुनेंगे डीप फेक, इसका मतलब होता है, आपने देखा होगा कई तरह की ऐसी ऐप्स होती हैं जिसे मान लीजिए बोल तो कोई और रहा है लेकिन उस पर किसी और का फेस लगा दिया जाता है, तो ऐसा लगता है कि ये दूसरा पर्सन बोल रहा है। तो इस तरह की जो काम है ये राजनेताओं के फेस पर किए जाते हैं ज़्यादातर। मान लीजिए रिलीजियस कोई आपको वायलेंस करना है तो बोल कोई कोई देगा किसी धर्म के बारे में, कोई और बोल देगा, लेकिन उस पर किसी राजनेता का चेहरा लगा दिया जाता है, उसके होंठ भी फिर उसी तरह से कार्य करने लगते हैं, उसको बोलते हैं डी फेक। तो इस डी फेक को जो है पकड़ने के लिए ये फेक बस्टर इस नाम का एक डिटेक्टर I I T रोपड़ ने हाल ही में जो है डेवलप किया है। बुद्ध इन गांधार नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Sunita Dwivedi is the author of the book titled Buddha in Gandhara. अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Where is the headquarters of Interpol located? Answer is Lyon, France.
Bashar al-Assad is the president of which country? Syria. Amnesty International Day is observed every year on which day? twenty-eighth of May. Where is the headquarters of Indian Farmers Fertilizer Cooperative I F C O located? New Delhi. Currently, COVID drugs and oxygen concentrators attract how much percent G S T? twelve percent. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने पांचों क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही दिए हैं। अब देख लेते हैं आज के assignment questions. Seine river flows in which country? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Bhitarkanika National Park is located in which state? Bannerghatta National Park is located in which state? World Digestive Health Day is observed on which day? India's largest aquatic gallery is being set up in which city? तो ये आपको पांचों क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं। साथ ही अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताया कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन मैं आपको फिर से बता देता हूँ, ये विच नहीं है यहाँ पर। India's largest aquatic gallery is being set up in which city? जो देश की लार्जेस्ट एक्वेटिक गैलरी है ये कहाँ पर सेटअप की जा रही है, किस सिटी में, ये आपको बताना है। और साथ में फ्रेंड्स आप सभी current affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.